नमस्कार प्यारे मित्रों आज हम लोग फ्रेक्शन में डेसिमल फ्रेक्शन के बारे में जानेंगे आपको डेसिमल फ्रेक्शन के बारे में हर वो तर्थ के बताएंगे जो की जरूरी है एवन एक्जाम से संबन्दित है चली हम लोग डेसिमल फ्रेक्शन देखते हैं प्रेक्शन में डेसी मलव तो फ्रेक्शन का अर्थ हमने आपको बताया है कि खंड होता है भिन होता है उसकी वाद डेसी मतलब दस मलव यानि कि कोई भी संख्या का पार्थ छोटा छोटा पार्थ दसमलव में हो उसी उसके डिरोम बदलना है दो बदलना में मान है से इसको हमको धिन के रूप में जाने कुछ दसंबलव भी तुकड़ा है घिन lucky है एक का दो पार्ट है जी मादलोग हुता क्या है खेम उतसा वाश्वता है यह ierra खृता है और वाश्विकता मैं कि क्यों साथ पर वाक। व्याधर में हमें लाना है Cyrus दसमलव के भी दो प्रकार होते हैं आई ये हम उसको जानते हैं क्या क्या है दसमलव भीन के दो प्रकार सबसे पहला टाइप वन है दसमलव के बार के बार निश्चित अंक ठीक है और तेखे पर इसी को जानते हैं दसमलव के बार निश्चित अंक कहने से निश्चित कब की साकुछ एक साबनव होते हैं कि इसको करते हैं तो कि इसको करते हैं है है दसमलव के बाद निश्चित अंग है दूसरा टाइप के बाद रीपीःः जाता हो कि ये बाद अंग कि रीपीट होता हो रीपीट होता हो हो ठिक है दस् обяз अंक होता हो इसके दो टाइप है इसके भी डो टाइप है एक अंसता और एक पुर्णत हुआज है तो आए हम इसके दोनों को देखते हैं देखें चलिए A और B करके इसको समझते हैं दसमलव के बाद दसमलव के बाद जो है डिजिट जो है 3 3 3 3 3 रिपीट हो रहा हो अनंत तक इंफिनिटिव तक दसमलव के बाद 4 2 3 4 2 3 ये अनंत तक रिपीट होता हो कोई जरूरी नहीं है कि एक ही अन्त जो है वहीं रिपीट होता हो एक पैटर भी ऐसा बनता हो 4 2 3 4 2 3 4 2 3 4 2 3 उसका अंत नहों अनंत तक वह जाता जाएगा इसकोई कोई सीमा नहीं है आए तरह सकता है एक सेनों तक हो जाए फिर एक सेनों तक कोई भी एक पैटरन बना के वही रिपीट होता जाए ठिक है और दूसरा क्या है कि पहला जो डिजिट है एक या दसंदोन प्वारेक्श रहेगा इसी इसके टू तू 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 इन्प्रीटिव तक त्रिफ बॉइंट 32222 क्या repeat हो रहा है क्या repeat हो रहा है हूझ ये 2222 repeat हरहा है यहां पर ठीक है आप देखिए यहां आहेसा रहा हो सकता है जीडियो- यानिन की एक प्रहडना के शेब के छो प्राकार हो गया एक हो गया कि सारा जो है सारा अधुर मनांके रिपीट होता हो या दूसरा क्या है एक जब दो दिजिक च्छोट देता है हो फो dad ही नहीं कि पहले वाला रिपीट होता हो और यमस्का पर उल्दीट होना जा都是 सबस्क्राइबusta में चालूरय ज्याएगा जाएगा ज definitely जाता है यह उस्तिर ए हिसका रिपीटेशन होते रथा है कभी ये समाप होता ही नहीं, अनंत तक चलता जाता है, तो हम इसको एक्जामपल के मात्यम से आठको समझाएंगे कि इसको कैसे हल करते हैं, इस्थिर में तो होते हैं, निस्चित जो हotे है, तामड़त बार कलाद को इसको कैसे हम भिन ने बदलते हैं और इसको जो repeat हो रहे हैं उसको हम भिन में कैसे बदलते हैं आईए हम आगे examples के मार्ण से आपको समझाएंगे एक चीज़ और जानिए जहां से repeat हो रहा हो जहां से repeat हो रहा हो जैसे कि इसमें क्या है 0.3 repeat हो रहा हो तो 3 पे recurring हो जाएगा ठीक है यहां पर क्या है 0.423 repeat हो रहा है यह क्या है 0.322 repeat हो रहा है तो 3 को छोड़कर जो repeat नहीं हो रहा है जो आंक repeat नहीं हो रहा है उस पर dice नहीं होगा रेकरिंग का अर्थ क्या हो यह वो दोहराता चला जाए repeat होता चला जाए इसको रेकरिंग कहते हैं या तो आपको सकते हैं dice या dot जो कहना है वो कह सकते हैं आप इसको ऐसे हम लोग रेकरिंग कहते हैं तो इसका आथ हुआ कि यह 3 के बाद 2-2-2-2-2 दोहराता चला जाए यह pattern हो इसा 0.432 यह 32 पर दोनों पर रेकरिंग लग जाएगा दोनों के उपर पर यह dice सवार हो जाएगा और यानि कि इसका अतार पर हुआ फोर के बाद 3-2-3-2-3-2-3-2 जो है repeat होता जा रहा है कहां तक अनंध तक इसका कोई सीमा नहीं है इसका कोई सीमा नहीं है इसको short form में लिखने के लिए केवल इसके ऊपर dice लगा दिया जाता है चलिए examples के मार्धय लोग लेते हैं सब्सक्राइब करने के लिए ठीक है है क्या है सबस्क्राइब देखिए 0.45 क्या करना है हमने क्या बता है दसंबलब को भिन्न के रूप में बदलना है तो प्रना क्या होगा यहां पर निजिए तो एक पर उतना जीड एक पर उतना जी एक पर उतना जीड ऐसे समझे दसमलब हटाए एक रख दिए उसके जितना अस्थान है इधा जितना अंग है उत्रा जीरोब आप बैठा दीजिए ठीक है आप इसको हल कीजिए परनमा पैटालिस बीस बचे सो नौब अबटा फीस और एक जाम पर लेते हैं ठीक है देखें लिए एक रख दी एक दो तीन आई से समझे ना दसमभल के अब अगर दस दो आंक एक सो तीन आहें एक लजार चार अंक 10 अजार पांच एक लख आईसे आप इसको समय सकते हैं फटाफळ होगा कहीं कोई दिककत नहीं होगा आपको ठीक है आगए इसको आप कटेगा ठीक है ना आगे और कुछ एक आंपस लेते हैं कि इसको सब्सक्राइब यहां देशाम लगाए चार जीरो है चार अंखना तक दस हजार चार जीरो चार जीरो दस हजार काट दीजिए दो से तो लगता है कट रहा है यह भी दो से कटेगा इसको स्वाटेट पर में से जाल गुल ओल चाटेट इसे करने हैं तो इसको नपीं होना चाहिए देखें जहां समस्या सन्जा चाहिए अग हम लोग को आते हैं समस्या है निरंतर चलता जाए आप स्टॉद टो आंटते हैं Aa रिपीटेड वाला बोले थे, रिपीटेड, रिपीटेड डेसिमल, दसमलव के बाद, अंक अनिस्चित हो, तो देखें, अनिस्चित जहां अंक आ जाता है, उसको हम लोग रेकरिंग से सो करते हैं, या वहां से, जहां से, रिपीत हो रहा हो, उसके मत्रे पर एक बिंदू, ए जिसका ताथ पर है, यह डिजिट, यहां से यह करम दोहराया जाएगा, और कब तक उसकी कोई सीमा नहीं है, अनंत तक, ठीक है, तो लिजे, सबसे पहला इसको लेते हैं, 0.33, 3, 3, 3, 3, 3, इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम क्या लिख सकते हैं, 0.3 पे रेकरिंग, या तो अप्र तो फिर यह , dot, आप कुछ भी लिख सकते हैं, या तो रेकरिंग दे दीजीए एक dot दे दे दीजीए, या एक dot कुछ भी दे सकते हैं, तो चलीए, एक जाँक्ष में को अपको Tara मिलेगा तो इसको हमको भिन के रूप में लाना है तो भिन के रूप में ऐसे ऐसे दसमलब के दिजिट्स को लाने के लिए रूप में क्या करना है लर्षा दिजिट्स को हमका उसको लेता है ूसका बटा में एक है एक है युआ रिपीट हो रहा है तो बटा में नौ बटा में नौ एक ही रिपीट हो रहा किसले हो चीरेजिट्स एक और तीन है ऑगर यहीं हो नहीं सब्सक्राइभ गूर। चीज रिपीट हो रहा है पोई सीमा नहीं तो इसा किसे हम लोग ग्रिफ एसकू हम लोग लिख लेते हैं 0 है Zero 3 4 और रिक और ınट दोनों पर देना है कि दोनों नग जो रिपीट हो रहा है दोनों आंकर रिपीट हो रहा है तो इसको हम लोग भिन के रूप में कई से बदलेंगे ठीरी फोर जो यहां पर नसमलब के बाद शंख्या है उसे हमने रख लिया उसके दोनों पे दो डिजिट पे रिएकरिंग है इसलिए दो बार नौ दो डिजिट पे रिकरिंग है इसलिए दो बार नौ यही हमारा भिन रूप हो जाएगा अगर कुछ आपस नहीं कॉमर हो तो काट लिए नहीं हो तो रहने दिजिए वही आपका भिन हो जाएगा चले एक और जम्प लेते हैं आप लिए जीरो जम्दग 3 2 5 यही जो है फिर 3 2 5 हो जाएगा अन्ध तक 3 2 5 3 2 5 3 2 5 जो हरा आया जाएगा इसका कोई सीमा नहीं होगा तो इसको भी हल करने के लिए 3 2 5 हम रख लेंगे और भागा में 3 digit पर रेकरिंग है यो फैननल स्वीन टेन सब्सक्राइब तो उतना बार नुआ वह ऊच्छ कटता हो तो काड लें नहीं नहीं तो वही आपका जिन्य नहीं हो जाएगा तो कटेंगा क्या यह ऐसे कटेंगे नों सबस्क्राइब तो तेन से तो तीन दून तीन दो पांथ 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 आसक नहीं नहीं ताव की से कटेगा याइए 111 से सुथ कटेपें निक लिए आपका भी नोगा आगे पाते हैं कि पॉ 생겼 है कि इस त्री पॉइंट रिट रे टु रिटू तो यानु यहां से आये यह त्री टू-3 त्री टू-3 ना ए टू-3 त्री टू-3 गोड़ा रहा है तो करना खाया हम हमें 3-3 हो गया तीम को, ऐसी जट लेंगी ठीक है, इसको सोग दिए, अब यहां से आएए, यह 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 5 हो रहा है, यह 3, 2, 3, 2, 3, 2 को हम यहां पर रख लिया, भागा में कितना भार रिपीटेशन है, दो बार, दो बार हमने, यहां पर रिपीट 9 को कर दिया, जितना डिजित रि तो यही आपका धिन्न हो जाएगा तो आपको यहां तक कोई प्रोब्लम हुआ हो कमेंट करें अब आती है पारी इसका मतलब तो आपने समाझ गया होगा दो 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 तीन के बाद तीन सी रिपीट ने होगा दो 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 रिपीट होता जाएगा तो इसको हम कैसे हल करेंगे इसको हम कैसे हल करेंगे तो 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 एज़िटी रख देना है अब किस दिजिट पर रिपीटेशन नहीं है यह सब्सक्राइब नहीं हो तक क्योंकि यह आएगा कहां से इसके बाह espresso इसा यह आ सकता है उन्हें लेकिक प्रके कभी कुना हो सकता हुआ। कि दश्मलाब के बाद एक दो आख हो के नहीं हो लेकिन रेमीटेशन जो हो बाद वाला ही उगा पहले वाला रेकलिंग करेंग उससे उससे तो ईक पर एक नहाप किस पर नहीं तो तो ऐ करते हैं। और ढूराओ दो सुन्ना तो एक पर दो सुन्ना तो यहां दसमालद के बाद एक डिजिट है जो की निशिट है रिपीट नहीं हो रहा है इसका भैलू क्या हो गया सुने अससा pię vaccines 10 तो सम्लाग या थे छरिक admired और हटेगा तो एक पर एक टुमन धिशिट है तो एक आ बैलू एक चना एक गाद आरकाधस लिए टेसीमर्ट, एक अस्थान का रत है 10, 20 सौ 30 का 1000 सी तरह बखा जाएगा. तो एक निशियंत है, ढिरोताम कॉस्वारत निशित है कि एक ही बार रेट है, एक ही बार है तो इसका सुनने हो जाएगा, और दो है अनंतिकाल तक रेपीट हो रहा है तो इसका 9 हो जाएगा. सबसे पहले सारा का सारा नहीं है फोर स्वतंत्र है निशित है कि फोर एक ही बार आएगा उसके 656565 जो होता जाएगा अन्दकाल तक इसका कोई सीमा नहीं है मृष्य मृष्य बेंगे सबसे पहले सारा का सारा ट्रेंगे 3565 इसके मानस करेंगे मैनस जिस पर रेकरी नहीं है, जो रिपीट नहीं होता हो, जो रिपीट नहीं होता हो, उसको हम माइनस कर देंगे, उसके भाग में जितना डिजिट रिपीट हो रहा हो, तो दो दिजिट छे और पांच, तो दो बार नो, दो बार नो, नो भी दो बार रिपीट होगा, फिकर, उसक प्रिकतने हुआ सकेंडों में हलोगा हम आपको पता रहे समय लगा यह सकेंड में हल होने वाली चीजें हैं सकेंड में होने वाले मैंसे तो आप इसको solve कर लिए 461 उसके बाद 990 आपको लग रहा हो कि कोई comment है तो काड़ दिए comment नहीं है तो रहने दिजिए यही आपका भिन्न हो जाएगा यही आपका भिन्न हो जाएगा यहां तक तो कहीं किसी को confusion नहीं होना चाहिए आप सबों का हमारे साथ इतने समय तक बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे इस चैनल को आप लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें कि अगले क्या वाल से मिलेंके कि अगला क्लास आपको बटाएंगे क्या चाहा कि अगले अगले आर्श कहा हो सकते काटियों ने इच्छ च्वास में